नमस्कार, स्वागत है आपका। मैं आपके साथ कुसुम। आखिरकार दिल्ली एचसी ने क्यों लगाई Wikipedia को फटकार कि भारत पसंद नहीं तो यहाँ काम मत करो। दरअसल दिल्ली उच्च न्यायालय ने Wikipedia को अवमानना का नोटिस जारी किया है। आपको बता दें कि अवमानना का नोटिस तब जारी किया जाता है जब आप अदालत में खड़े हो और अदालत के ही आदेशों का पालन ना करें। कुछ ऐसा ही Wikipedia के साथ भी हुआ। वहीं समाचार एजेंसी एएनआई द्वारा दायर मानहानि के मुकदमे पर सुनवाई करते हुए कोर्ट ने कहा कि यदि आपको भारत पसंद नहीं है तो कृपया भारत में काम ना करें। हम सरकार से कहेंगे कि Wikipedia को भारत में ब्लॉक कर दे। कोर्ट ने अब इस मामले पर अक्टूबर में आगे की सुनवाई करेगी। वहीं आपको ये भी बता दें कि गुरुवार को ये नोटिस जारी किया गया है और जानकारी के अनुसार एएनआई ने Wikipedia पर मानहानि का मुकदमा दायर क्यों किया था, इसको भी हम आपको बताएंगे। दरअसल समाचार एजेंसी ने बताया कि Wikipedia ने अपने एक पेज पर ऐसी जानकारी लिखी जिसमें एएनआई को वर्तमान सरकार के लिए प्रचार उपकरण के रूप में संदर्भित किया गया है। उनके इस पेज पर यह जानकारी है कि Wikipedia केंद्र सरकार के प्रोपेगेंडा टूल के रूप में काम करती है। साथ ही साथ इसमें यह भी बताया गया कि फेक न्यूज़ वेबसाइट के विशालतम नेटवर्क के कंटेंट को भी बांटने का काम करता है और गलत रिपोर्टिंग का भी उन्होंने आरोप लगाया है। यही कारण है कि समाचार एजेंसी एएनआई ने Wikipedia पर जुलाई में मानहानि का मुकदमा दायर किया था और दो करोड़ रुपए की भी मांग की थी। इसी को लेकर अदालत में मुकदमा चल रहा था और बीस अगस्त को अदालत ने एएनआई के उस पेज पर गलत जानकारी को एडिट करने वाले तीन सब्सक्राइबर की जानकारी देने को कहा था, जिस पर देरी होने पर समाचार एजेंसी ने कोर्ट के आदेशों का पालन न करने का आरोप लगाते हुए पाँच सितंबर को अवमानना का नोटिस जारी करने की मांग की। इसी को लेकर कोर्ट ने अवमानना का नोटिस Wikipedia के खिलाफ जारी किया, जहां सुनवाई के दौरान जस्टिस नवीन चावला ने Wikipedia के आचरण पर कड़ी आपत्ति जताई है। कोर्ट ने आगे पूछताछ की आखिर उसे बेंच के उस आदेश पर अमल क्यों नहीं किया जिसमें कहा गया था कि वह उन लोगों के बारे में जानकारी दे जिस लोगों ने एएनआई के इस पेज में बदलाव किए हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं इस कारण न्यूज एजेंसी के रेपुटेशन को खराब किया गया है। Wikipedia ने कोर्ट में दलील दी कि उनका संस्थान भारत में नहीं है और इसीलिए उनके अधिकारियों को कोर्ट में पेश होने और इस आदेश पर अमल करने में वक्त लगेगा। हालांकि यह मुकदमा अभी भी कोर्ट में दायर है और आगे की सुनवाई अक्टूबर में की जाएगी।